Hello friends, welcome to my channel high level computing. मेरा नाम नटराज है। आज मैं आपसे ये जो Insert tab है इसके अंदर जो Illustrations group है इसके बारे में डिस्कशन करने वाला हूँ। यहाँ पे जो कमांड्स आप लोग देख रहे हैं इसको मैं एक के बाद एक आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं यहाँ पे कुछ पैराग्राफ्स ले लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ पैराग्राफ्स आ चुके हैं। तो मैं इस Illustrations group पे जाता हूँ और यहाँ पे जो फर्स्ट कमांड है यह है Picture command. इसको यूज़ करके मैं मेरे डॉक्यूमेंट में एक पिक्चर इंसर्ट कर देता हूँ। मुझे जहाँ भी पिक्चर इंसर्ट करना है मैं वहाँ पे कर्सर रख देता हूँ। फिलहाल मुझे पिक्चर यहाँ पे चाहिए तो मैंने कर्सर यहाँ पे रख दिया है। तो अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इस पिक्चर कमांड पे क्लिक करता हूँ। देखिए दोस्तों, क्लिक करते ही हमारा फोटोज़ फोल्डर यहाँ पे ओपन हो चुका है। मैं इनमें से एक फ़ोटो सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके यहाँ पे इंसर्ट क्लिक करता हूँ। देखिए अब ये फोटो मेरे पेज में इंसर्ट हो चुका है। दोस्तों, हम इस फोटो के साइज को बढ़ा या घटा सकते हैं। आप यहाँ पे जो एक पॉइंट देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करके हम अगर ड्रैग करेंगे तो ये छोटा या बड़ा हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरह से हम इंसर्ट में Picture command को यूज़ करके फोटोज़ अपने डॉक्यूमेंट में लगा सकते हैं। और यहाँ पे जो आप दूसरा ऑप्शन देख रहे हैं ये है ऑनलाइन पिक्चर्स कमांड। इसका मतलब हम ऑनलाइन से भी पिक्चर को सर्च करके अपने डॉक्यूमेंट पे इंसर्ट कर सकते हैं। चलिए वो भी मैं आपको करके दिखाता हूँ। फिलहाल मैं मेरे कर्सर को इस पैरा के बाद में रखता हूँ क्योंकि मुझे नया पिक्चर यहीं पे चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, अब ऑनलाइन पिक्चर्स कमांड के ऊपर अब मैं क्लिक करूँगा। ये देखिए यहाँ पे ऑनलाइन पिक्चर सर्च करने के लिए पेज यहाँ पे लोड हो रहा है। देखिए यहाँ पे बिंग इमेज सर्च का ऑप्शन ओपन हो चुका है। हम यहाँ पे पिक्चर्स सर्च करेंगे। मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ फ्लावर्स। देखिए दोस्तों, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑनलाइन पिक्चर्स हमें अवेलेबल है। हम इनमें से कौन सा भी पिक्चर सेलेक्ट करके अपने पेज में इंसर्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्लिक करके मैंने यहाँ जो इंसर्ट ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। देखिए अभी डाउनलोडिंग बोल के आ रहा है और यहाँ पे ऑनलाइन से पिक्चर डाउनलोड होके हमारे डॉक्यूमेंट में आ चुका है। तो इस तरह से हम ऑनलाइन पिक्चर्स का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये है शेप्स का ऑप्शन। हम अपने पेजेस में डिफरेंट डिफरेंट शेप्स लाके डाल सकते हैं। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँ तो ये देखिए यहाँ पे शेप्स डालने के डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हमें मिल जाते हैं, जैसे कि recently used shapes, lines, rectangles, basic shapes, block arrows, equation shapes, flow charts, stars and banners and callouts. So इतने सारे शेप्स हमें मिल जाते हैं। हमें इनमें से कौन सा भी शेप सेलेक्ट करके ड्रैग कर देना है।
देखिए मैं फिलहाल अभी ये शेप सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके देखिए यहाँ पे बड़ा सा प्लस आइकॉन आया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, हमें जहाँ भी ये शेप्स चाहिए होते वहाँ रख के हम इसे ड्रैग कर देंगे। देखिए दोस्तों हमारा शेप यहाँ पे अभी आ चुका है। तो इस तरह से हम अपने डॉक्यूमेंट में शेप्स लगा सकते हैं। और ये जो नेक्स्ट ऑप्शन आप यहाँ पे देख रहे हैं ये स्मार्ट आर्ट का ऑप्शन है दोस्तों। स्मार्ट आर्ट का मतलब graphical representation of any data और कॉन्सेप्ट, या फिर आप स्टेप्स भी कह लीजिएगा। अगर आपके पास कोई कॉन्सेप्ट है उसे आप इलस्ट्रेट करना चाहते हैं तो ऐसे ही आप वर्ड्स में लिख देंगे तो वो कोई खास नहीं लगता, इसलिए आपको उसे ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने से लोग उससे अट्रैक्ट हो जाएंगे। तो इसे कहते हैं स्मार्ट आर्ट। स्मार्ट आर्ट कई तरह के होते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये सब लिस्ट टाइप का स्मार्ट आर्ट है। आप यहाँ से कोई ऑप्शन चुन के अपना लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। और ये प्रोसेस रिलेटेड स्मार्ट आर्ट है और ये साइकिल टाइप का स्मार्ट आर्ट है, इसे आप रिसाइकलिंग प्रोसेस सब एक्सप्लेन कर सकते हैं। और ये हायरार्की, ये रिलेशनशिप, ये मैट्रिक्स और पिरामिड, पिक्चर और ऑफिस डॉट कॉम, यहाँ पे भी आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्मार्ट आर्ट देख सकते हैं। आप इनमें से कौन सा भी एक स्मार्ट आर्ट सेलेक्ट करके अपने डाटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर आप एक कंपनी या फिर ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर को डिफाइन करना चाहते हैं या फिर उसके बारे में कुछ एक्सप्लेनेशन देना चाहते हैं तो आप इस पिरामिड स्ट्रक्चर में ये ऑप्शंस यूज कर सकते हैं। फिलहाल मैं अभी ये ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, ओके प्रेस करता हूँ। देखिए ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। मैं थोड़ा इसको छोटा कर देता हूँ। कंपनी में दोस्तों टॉप में होता है सी ई ओ, उसके बाद यहाँ पे मैनेजर होता है और यहाँ पे क्लर्क्स होते हैं। सो इस तरह से हम एक कंपनी में काम करने वाले लोगों को डिवाइड कर सकते हैं। ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है दोस्तों। इसी तरह से और एक एग्जाम्पल आपको चाहिए तो आप एक प्रोसेस को लेके उसका स्टेप यहाँ पे बता सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ये पहला वाला स्मार्ट आर्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे हम रॉ मटेरियल खरीद के उसे मैन्युफैक्चरिंग करके फिनिश्ड गुड्स में कैसे करते हैं ये प्रोसेस हम इस स्मार्ट आर्ट के जरिए समझ सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रॉ मटेरियल्स। रॉ मटेरियल्स को खरीद के हम यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मैन्युफैक्चरिंग, और मैन्युफैक्चरिंग के बाद यहाँ पे फिनिश्ड गुड्स बन जाते हैं। तो इस तरह से हम एक प्रोसेस को एक्सप्लेन कर सकते हैं। मैं इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। और अगर दोस्तों इस प्रोसेस के बाद अगर हमें इन गुड्स को सेल्स करना हो तो, तो मुझे फिर से और एक ऑब्जेक्ट इसको ऐड करना होगा या फिर और एक शेप इसको ऐड करना होगा। मैं यहाँ पे एक शेप ऐड करके उसे सेल्स का नाम दे देता हूँ। तो मुझे क्या करना होगा, ये जो लास्ट वाला शेप है इसके ऊपर राइट बटन क्लिक करके मुझे ऐड शेप ऑप्शन में यहाँ पे ऐड शेप आफ्टर सेलेक्ट करना होगा। देखिए और एक शेप यहाँ पे ऐड हो चुका है और हम यहाँ पे लिखेंगे सेल्स। तो इस तरह से दोस्तों हमारा प्रोसेस का स्मार्ट आर्ट बन चुका है और ये लोगों को समझने में आसानी होगी। तो इस तरह से हम स्मार्ट आर्ट का यूज कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पे जो आप नेक्स्ट ऑप्शन देख रहे हैं ये है चार्ट का ऑप्शन। हम अपने डॉक्यूमेंट में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के चार्ट्स डाल सकते हैं। तो चार्ट भी एक तरह का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा होता है, तो हम इसे अपने डॉक्यूमेंट में लगा के देखेंगे। मैं जाके इस ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए इंसर्ट चार्ट का एक विंडो यहाँ पे खुल जाता है। आप इनमें से बहुत सारे चार्ट का ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि कॉलम चार्ट है, line chart, pie chart, bar chart, area chart, X Y scatter, stock, surface etcetera. ऐसे बहुत सारे चार्ट्स यहाँ पे अवेलेबल है। आपको इनमें से कौन सा चार्ट चाहिए वो चार्ट आपको सेलेक्ट करके आपको ओके प्रेस करना होगा। फिलहाल मैं अभी कॉलम चार्ट सेलेक्ट करता हूँ, कुछ इस तरह से आएगा वो। मैं यहाँ पे ओके प्रेस कर देता हूँ। देखिए ओके प्रेस करते ही ये चार्ट अभी हमारे डॉक्यूमेंट में आ चुका है और ये कुछ डम्मी डाटा के साथ यहाँ पे आ चुका है। ये डाटा जो है हमारे किसी काम के नहीं है, हम इसे अपने हिसाब से चेंज कर लेंगे। पहले हम यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन डाल लेते हैं, उसके हिसाब से यहाँ पे चार्ट में चेंजेस होगी। मैं यहाँ पे कुछ नेम लिख देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे नेम लिख दिया है और यहाँ पे मैं लिखूंगा सब्जेक्ट्स। तीन सब्जेक्ट मैंने यहाँ पे लिख दिया है और यहाँ पे मैं अभी उनका मार्क्स लिख देता हूँ। और मैं जैसे ही यहाँ पे मार्क्स एंटर करता हूँ आप यहाँ पे देख सकते हैं चार्ट्स अपने आप ही चेंज होते रहेंगे। देखिए दोस्तों कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे मार्क्स एंट्री कर दी है, उसके हिसाब से ही हमारा चार्ट भी यहाँ पे चेंज हो चुका है। आप चाहे तो देख सकते हैं ये महेश के जो मार्क्स है इंग्लिश में पचास है, तो देखिए महेश का मार्क्स इंग्लिश में ये पचास है और हिंदी में सिक्सटी फाइव, ये रहा उसका मार्क्स हिंदी में सिक्सटी फाइव, उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ये है। और साइंस में नाइन्टी फाइव, ये आप बड़ा सा ये जो देख रहे हैं ये है उसका साइंस का मार्क्स। सो इसी तरह से सभी का मार्क्स यहाँ पे आपको ग्राफिकली दिखा रहा है। ये सारे इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे डालने के बाद हम इस एक्सेल विंडो को क्लोज कर सकते हैं। देखिए वो एक्सेल तो अभी चला गया है पर हमारा चार्ट यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट में ही है। इस तरह से हम कौन सा भी चार्ट को हमारे डॉक्यूमेंट में इंसर्ट कर सकते हैं। एक बार चार्ट इंसर्ट होने के बाद यहाँ पे इस चार्ट के रिलेटेड इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो।
चाहे तो मैं आपको एक बार करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे जो प्लस साइन है इसके ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे किसी के पीछे चेक मार्क्स है और किसी ऑप्शन के पीछे नहीं है। दोस्तों ये जो पहला वाला ऑप्शन आप देख रहे हैं ये एक्सिस का ऑप्शन है। यहाँ पे जो वाई एक्सिस में आप देख रहे हैं यहाँ पे नंबर है यानी कि मार्क्स है यहाँ पे, और एक्स एक्सिस में यहाँ पे उनका नाम है, स्टूडेंट्स का नाम है। अगर मैं यहाँ पे इस एक्सिस को अनचेक कर देता हूँ तो वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों गायब हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे मार्क्स भी नहीं है और उनका नाम भी यहाँ पे नहीं है। तो ये एक्सिस का ऑप्शन है। मैं फिलहाल इसे चेक करके रखता हूँ। बाद में यहाँ पे दूसरा ऑप्शन जो देख रहे हैं एक्सिस टाइटल का ऑप्शन है। अगर मैं इस ऑप्शन को चेक करता हूँ तो देखिए एक्सिस का टाइटल यहाँ पे आ चुका है। एक्सिस का टाइटल हम यहाँ पे मार्क्स लिखेंगे। देखिए हमने मार्क्स यहाँ पे लिख दिया है और यहाँ पे लिखेंगे हम नेम्स। तो हमने अब क्या किया, एक्स एक्सिस को एक नाम दे दिया और वाई एक्सिस को भी एक नाम दे दिया है। अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो वो भी चले जाएंगे। सो, इसी तरह से आप यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन को देख सकते हैं। यह है चार्ट का टाइटल। चार्ट का टाइटल जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये चार्ट का टाइटल है। अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो वो भी वहाँ से हट जाएगा। अगर मैं इसको चेक कर देता हूँ तो वो फिर से आ जाएगा। यहाँ पे आप यहाँ से चार्ट का टाइटल भी चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चार्ट का टाइटल मार्कशीट कर देता हूँ। तो ये रहा चार्ट टाइटल का ऑप्शन। तो नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है डाटा लेबल्स का ऑप्शन है। आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये डाटा लेबल्स यहाँ पे आ जाएंगे। ये सब नंबर्स आप जो देख रहे हैं ये सब डाटा लेबल्स है। फिलहाल के लिए मैं इसको हटा देता हूँ। और डाटा टेबल को अगर मैं चेक करूँ तो यहाँ पे नीचे वो एक्सेल शीट में जो हमने लिखा था वो बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। फिलहाल मैं इसको भी हटा देता हूँ। और एरर बार है, ये देखिए आप यहाँ पे एरर बार्स भी देख सकते हैं। पीछे आप यहाँ पे देख रहे हैं ना वो लाइंस हैं, उसे हम ग्रिड लाइंस कहते हैं। अगर वो आपको नहीं चाहिए तो वो आप उसको हटा भी सकते हैं। देखिए वो सब अभी हट गए हैं। सो फिर से मैं यहाँ पे क्लिक करके ग्रिड लाइंस डाल देता हूँ। और आप यहाँ पे जो ये जो लेजेंड देख रहे हैं, अगर मैं इसको हटाऊँ तो यहाँ पे जो इंग्लिश, हिंदी और साइंस का जो ऑप्शन है ये यहाँ से हट जाएगा। देखिए देखिए पूरा यहाँ से हट गया है। अगर आप लोग ट्रेंडिंग लाइन चाहते हो तो आप ट्रेंडिंग लाइन को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे इंग्लिश आया है, मैं ओके क्लिक कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे एक ट्रेंडिंग लाइन आ चुका है। सो ट्रेंडिंग लाइन में सब ऑप्शन भी है। देखिए लीनियर है ये और ये एक्सपोनेंशियल है और लीनियर फोरकास्ट है। सो इस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ट्रेंडिंग लाइन को यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं इसको हटा देता हूँ। सो ये थे दोस्तों चार्ट टाइटल्स के एलिमेंट्स। और नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है ये चार्ट स्टाइल्स है। आप यहाँ पे जाके इस चार्ट के स्टाइल्स चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स आपको दिख रहे होंगे, आप चाहे तो उसे चेंज कर सकते हैं।
देखिए यहाँ पे कितने कितने स्टाइल्स हैं, आपको जो मन में चाहिए वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। सो मैं डिफ़ॉल्ट रख देता हूँ। तो इस तरह से हम चार्ट के ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। और ये जो लास्ट वाला ऑप्शन है ये चार्ट फिल्टर का ऑप्शन है। अगर मैं इसे क्लिक करूँ तो इस तरह का कुछ छोटा सा पॉपअप विंडो यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ पे देखिए सेलेक्ट ऑल है, इसका मतलब यहाँ पे पूरा सब्जेक्ट और नेम सेलेक्ट होके रखे हैं। अगर मैं इनमें से सिर्फ इंग्लिश सब्जेक्ट को देखना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर सकता हूँ। ये देखिए हमें सिर्फ ब्लू लाइन्स ही दिखाई दे रहे हैं जो कि इंग्लिश सब्जेक्ट के रिलेटेड है। और मैं हिंदी सब्जेक्ट का ग्राफ देखना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए सिर्फ येलो लाइन से हमें दिख रहा है। इस तरह से हम साइंस का भी ग्राफ देख सकते हैं। और यहाँ पे जो दूसरे साइड में है ये कैटेगरीज है। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ अगर आप महेश का मार्क्स देखना चाहते हो तो इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सिर्फ महेश का मार्क्स आपको दिखाई दे रहा है। और नेक्स्ट आप सिर्फ दिव्या का मार्क्स देखना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। वैसे ही बाकी सबका मार्क्स आप चाहे तो यहाँ पे चेक कर सकते हो। सो कुछ इस तरह से ये ऑप्शन यूज होता है दोस्तों। फिलहाल मैं इस चार्ट को हटा देता हूँ। चलिए दोस्तों हम अब नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं। इसका नाम है स्क्रीनशॉट। इसको यूज करके हम अपने डेस्कटॉप के स्क्रीनशॉट को अपने डॉक्यूमेंट में डाल सकते हैं। चलिए मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ। अभी मैं इस ऑप्शन पे जाके स्क्रीन क्लिपिंग ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे क्लिक करते ही मेरा MS word अभी मिनिमाइज होके मेरा कंट्रोल डेस्कटॉप में आ जाएगा। डेस्कटॉप में आते ही यहाँ पे एक बड़ा सा प्लस का साइन आता है। इसे आप क्लिक एंड ड्रैग करके आपको जितने एरिया चाहिए उतने एरिया का फोटो आप स्क्रीनशॉट बना के डॉक्यूमेंट में डाल सकते हैं। फिलहाल मैं अभी यहाँ से लेता हूँ। देखिए मैं इतना एरिया सेलेक्ट करके छोड़ देता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली मेरे डॉक्यूमेंट में चला जाएगा। तो इस तरह से हम स्क्रीनशॉट का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। इस तरह से हम इस इलस्ट्रेशन ग्रुप का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करते करते सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल का आइकॉन है उसको प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.